साथियों नमस्कार। मुझे पता है कि एक अजीब सी बेचैनी होती है जब एग्जाम एकदम नज़दीक आ जाता है और अभी एग्जाम आपका जो होना है वो ग्यारह फरवरी को होना है। ऐसे में आपकी जो घबराहट है वो कुछ इस तरह से है कि सर अब क्या करें। आप में से बहुत सारे लोग पहली बार परीक्षा देने जा रहे हैं, बहुत सारे लोग पिछली बारी भी मेंस दिए होंगे, फाइनल मेरिट से वो बाहर हुए होंगे, बहुत सारे लोग कई बार से लगातार प्रीलिम्स दे रहे हैं, क्वालिफाई हो रहा है नहीं हो रहा है। तो हम लोग अगले थोड़े से समय में इन सब मुद्दों पर बात करेंगे कि अब आपके पास जो समय बचा हुआ है लगभग दस से ग्यारह दिन का, उसमें आपको क्या करना चाहिए। एकदम ध्यान से सुनिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको वो सारे प्रश्नों का जवाब मिल जाएगा जो आपके मन में आ रहा है। सबसे पहली बात ये आपको करनी है कि जो आपने आपका प्रीवियस ईयर पेपर है, एक बार उसको फाइनली देख लेना है, बिना यह सोचे हुए कि आपने उसे कितनी बार पीछे पढ़ा है और कितनी बार नहीं पढ़ा है। फाइनली देखने का मतलब यह है कि गो थ्रू कर लेना है उसके थ्रू, और खास करके हिंदी का जो पीवाईक्यूज है उसको ज़्यादा सीरियसली फोकस करते हुए, क्योंकि वहां से एज it is copy वाले क्वेश्चन आपको मिलेंगे। तो एक तो वो कर लेना है बहुत जल्दी से। दूसरा काम ये करना है आपको कि कोई भी ऐसा सब्जेक्ट लेके बैठना नहीं है कि आज हम फला सब्जेक्ट पढ़ेंगे। कोशिश ये करना है कि हर एक दिन, कल परसों उसके अगले दिन एग्जाम से पहले दिन, मैक्सिमम सब्जेक्ट को कवर करने की कोशिश करना है कि एक दिन में कई सारे विषयों के महत्वपूर्ण पॉइंट आप रिवाइज करें फटाफट मोड में। तीसरी खास बात क्या है कि आप ये देखें, ये समझने का प्रयास करें कि आज आप जो पढ़ाई करने बैठे हैं उसमें आप क्वेश्चन कैसे अधिक से अधिक रेंज बना पाएंगे। मैं एक एग्जांपल आपको बताता हूं कि सुबह आपने बैठकर पढ़ाई करना शुरू किया तो साइंस पढ़िए, एनवायरनमेंट पढ़िए, यूपी स्पेशल पढ़िए, पॉलिटी पढ़िए। ऐसा देखेंगे तो मिला करके ये पचास क्वेश्चन के आसपास की रेंज मिल जाएगी आपको। और डेली कोशिश करिए करंट अफेयर में जो भी बुक आप पढ़ रहे हैं उसके सभी सेक्शन को गो थ्रू करें। ऐसा ना हो कि केवल नेशनल इवेंट लेकर के बैठे हुए हैं या केवल खेल एवं पुरस्कार याद करने की कोशिश बहुत ज़्यादा मत करिए, आप गो थ्रू करने की कोशिश करिए, पढ़ते रहिए पढ़ते रहिए पढ़ते रहिए। वो जब एमसीक्यू में आपके सामने विकल्प आएगा तो आपका दिमाग, आपका सबकॉन्शियस माइंड वहां पर हिट करेगा कि आपने ये किया है। तो इतनी बातें आपको करनी है। और जो खास बात यह है कि किसी से तुलना नहीं करनी है अपनी कि उनकी तैयारी कितनी है और मेरी तैयारी कितनी है, तुलना बिल्कुल नहीं करनी है। ना ही आपको घबराना है कि अब क्या होगा, अब क्या होगा, अब तो पढ़ने में मन ही नहीं लग रहा है, बहुत घबराहट हो रही है, जो पढ़े हैं वो भी भूल गया, जो पढ़े हैं वो भी भूलेगा, और जो नहीं पढ़े हैं वो अचानक से याद आ जाएगा कि हाँ ऐसा हमने कहीं सुना था। तो इसलिए एकदम पैनिक नहीं होना है, बहुत रिलैक्स होके। हाँ, अगले दस से ग्यारह दिनों में एक भी दिन ऐसा ना हो कि आपकी पढ़ाई नहीं हुई, ये बहुत बड़ा घातक हो सकता है। इसके बाद क्या करना है आप लोगों को, किसी भी तरीके से एक मॉक टेस्ट डेली सॉल्व करना है, और मॉक टेस्ट में नंबर चाहे जितना भी कम आ जाए, एकदम घबराना नहीं कि मॉक टेस्ट में नंबर कम आ गया। आराम से 140 क्वेश्चन मॉक टेस्ट देने की आदत डाल लेनी है, जिससे कि वहां परीक्षा हॉल में आपको ये प्रेशर ना हो कि दो घंटे में आप मॉक टेस्ट सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। पता चलेगा कि यहाँ पर प्रैक्टिस ज़्यादा कर लोगे तो वहाँ पर आपको घबराहट नहीं होगी। तो निश्चित रूप से यदि आप ऐसा कर रहे हैं, पीवाईक्यूज करिए, मैं एक बार समराइज कर देता हूँ। पीवाईक्यूज करिए, सबसे पहले तो घबराइए नहीं, पूरा धैर्य रखिए। पीवाईक्यूज करिए, हिंदी वाले पीवाईक्यूज को याद करने की कोशिश करिए, जीएस वाले पीवाईक्यूज को रटिए, पढ़िए, आंखों के सामने से निकालिए। करंट अफेयर वाला सेक्शन उसमें से छोड़ देना आपको। रीजनिंग यदि आपको आती है तो आराम से हो जाएगी, नहीं आती थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेंगे पीवाईक्यूज का तो हो जाएगा, बहुत आसान रीजनिंग पूछी जाती है। इसके अलावा हमने कहा एक मॉक टेस्ट रोज सॉल्व करिए और टारगेट लेकर के बैठिए कि आज बैठे हैं तो अगले पाँच छः घंटे में कितने क्वेश्चन कवर करने तक की पढ़ाई हम पढ़ेंगे। बड़े सब्जेक्ट को डीप में जाकर के पढ़ने का समय खत्म हो चुका है, जैसे कि हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, इन सब्जेक्ट को बहुत डिटेल में जाकर के चैप्टर वाइज पढ़ने की कोशिश अब आप ना करें। आप समराइज नोट्स पढ़िए अधिक से अधिक कि एक बार बैठे तो पूरा हिस्ट्री आपने रिवाइज कर दिया, पूरी ज्योग्राफी रिवाइज कर दी तीन चार घंटे में। ऐसी पढ़ाई आप पढ़िए इस समय, अधिक से अधिक कंटेंट आपके आप आंखों के सामने से निकले, यही इस समय एकमात्र रास्ता है। और फिर मैं रिपीट कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा लोगों से इस समय सलाह नहीं लेना है, बहुत ज़्यादा बातें नहीं सुनना है। एडमिट कार्ड कब आएगा कब नहीं आएगा ये वाले वीडियो बहुत ज़्यादा नहीं देखने, क्योंकि वो एक या दो तारीख को संभवतः आ ही जाएगा, तो उसके लिए परेशान ना होइए, बिना एडमिट कार्ड के परीक्षा नहीं कराएगा। तो एडमिट कार्ड कब आएगा, कट ऑफ कितनी होगी, पेपर कितना टफ आएगा, ये यूट्यूब वाले नहीं जानते हैं जो पढ़ाते हैं, वो सिर्फ एक अनुमान लगा करके आपका अटेंशन लेते हैं। तो ऐसी वीडियो से थोड़ा बचना है, क्योंकि आपका दिमाग इस समय सिर्फ इस पर होना चाहिए कि हम अधिक से अधिक फोकस करें कि अधिक से अधिक एमसीक्यू, अधिक से अधिक फैक्ट, अधिक से अधिक मॉक टेस्ट हमारे सॉल्व हों। उम्मीद करते हैं मेरी बात आपको समझ में आई होगी और ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ हम लोग फिर आगे बात करेंगे जब आपका एडमिट कार्ड रिलीज होगा और फिर उसके बाद पेपर होगा, पेपर के बाद फिर हम लोग बात करेंगे। तब तक के लिए जो मॉक टेस्ट की मैं बात कर रहा हूँ, मॉक टेस्ट आप लगातार फुल लेंथ हमारे साथ डिस्कस करिए। बहुत सारा नए करंट अफेयर के साथ उसमें आपको जो परीक्षा में आने की संभावना है वो हम लेकर के आपको देंगे और उससे आपका काम हो जाएगा। ठीक है, तो इजाज़त दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।